लड़की के पहलवान भाई को बहन का व्योहार बदला बदला लगता एक दिन किया पीछा लड़की जातो रही थी कॉलेज लेकर पहुँच गई बगीचा और बहुत सम्मान के साथ आमंतित करते हैं आधरियां मनोहर मनोजी को आई कालेज के प्रांगन से क्लासरूम में जाती छात्रा के हातों से किताब गिरे एक छात्र दोड़कर किताब उठाए किताब थमाते समय धीरे से छात्रा की अंगली दवाए याने की छात्र की वर्सों की साधना सफल हुई के हाथ से अब नहीं जा सकती मुई दोनों में होने लगी बातें, बढ़ने लगी मुलाकातें, चांद रातों में जलाने लगा, बसंत तिल मिलाने लगा रात करवट बदलते बीट जाती चहरा आँखों में ऐसा समाया कि नीद ही नहीं आती कुल मिला के दोनों का बुरा हाल है ये हिंदी साहित का रीती काल है ये हिंदी साहित का रीती काल है खांसी, खुशी, खांसी, खुशी और प्रेम छिपाए नहीं चिपता लड़की के पहलवान भाई को बहन का व्योहार बदला बदला लगता एक दिन किया पीछा लड़की जातो रही थी कॉलेज लेकर पोहच गई बगीचा पूर्व नियोजित कारकम के अनुसार दोनों प्रेमी मिले चारो और मिलन के फूल खिले आपस में जताने लगे प्यार पहलवान को समझ में आ गया बहन का बदला हुआ व्योहार उसने बहन को पीछे धकेला प्रेमी को दोनों हातों से उपर उठाया फिर एक गोल लंबा चक दूसों की मार चारो और मच गया बवाल ये हिंदी साहित में कहलाएगा वीर गाथा काल फटा फट राखी मंगाई गई प्रेमी का द्वारा प्रेमी को पहनाई गई राखी और पिटाई ने पुराने रिस्ते को तोड़ दिया दोनों के बीच एक नया रिस्ता जोड़ दि ये हिंदी साहित का भक्ति काल है धीरे धीरे अस्पताल में चोटों के जक्म भरे तो पहले पहले प्यार के खाव फिर से होने लगे हरे प्रेमी राखी और पिटाई वाली बात भूल गया फिर से प्रेम के जूले में जूल गया एक राख मौका मिलते ही दोनों हो गए लापता, खूब ढूणा लेकन नहीं चला पता, प्रेम रसको व्यधानिक रूप से पीने लगे, राखी के बाद भी व्यवाहिक जीवन जीने लगे, समय इस खटना क्रम पर रोता है, मुस्कुराता है, और ये परिवर्तन इंदी साहि में आधुनिक काल कहलाता है, हमारा जीवन दो बातों से प्रभावित होता है, एक वन सानुकरम, दूसरा वातावरन, आदमी इस वातावरन में रहता है, उसका आधी हो जाता है, हम कवी लोग इतनी रेल यात्रा करते हैं, कि पूरा जीवन रेल में हो जाता है, इसका कराना है साम पत्नी को डाक्टर के यहां ले जाकर मैंने कहा दिखाईए उसने रोनी सी सूरत बना के कहा आप आगे आईए मेरा तो बहाना था दरसल आपको दिखाना था काक्टर साब एक कवी सम्मिलों में जाते हैं सपताह में दो दिन के लिए घर आते हैं महिने में 20 दिन बाहर रहते हैं लगातार रेल यात्रा के वाता वरण को सहते हैं इस बार घर आते ही कमाल किया चार फिट चौड़े पलंग को काट कर दो फिट का कर दिया साम अटेची को सांकल से बान कर ताला लगाते हैं तकिये में हवा भरते हैं चपले से रहाने रखते हैं कमरे का ट्यूब लाइट अलग किया उसकी जगह चीरो वाट का बल्ब लगा दिया टेप रिकॉडर से फिल्मी गानों का कैसेट निकाल रेलवे इनाउंसमेंट गाड़ और बिड़ी सिग्रेट के टुकड़े पलंग के चारों और फैलाते हैं मैं तो रात भर जागती हूं और ये आराम से सो जाते हैं बता नहीं कैसी जिंदिगी जीते हैं कप मैं चाहे दो तो कुल्हण में पीते हैं एक रात इनके पास आकर बैठी इन्होंने पाउं मोडे औ पूछा बहन जी आपको कहां जाना है डाइनिंग टेबुल पर खाना खाने से मना करते हैं पूडिया मिठाई के डिब्बे में और सबजी प्लास्टिक की ठेली में भरते हैं फिर अपने दो फुटिया पलंग पर बैठकर खाते हैं बीच-बीच में हिलते भी जाते हैं नी टाइम टेबुल पढ़ते हुए आराम से सो जाते हैं एक रात मेरे भाई और पिताजी आए दोनों इनकी हरकतों से लजाए रात में भाई ने इनकी अटैची जरासी खिरकाई चिल्लाए चंजीर खिचू जोजी करते सर्म नहीं आई सुबए सुबए बुढ़े पिताजी जल्दी उठकर नहाने जा रहे थे बालकनी पर इनके पास वाली खिड़की से आ रहे थे उन्होंने खिड़की से हाथ डालकर इनको जगाया इन्होंने गुस्षे में कहा इस तरह मत जगाओ यहां कुछ नहीं मिलेगा माफ करो बाबा आगे जाओ पिताजी आगे गए तो उन्हें वापस बुलाया उनके हाथ में अठननी दी और पूछा कौन सा इस्टेशन आया इनका अजीब कारनामा है एक पर एक हंगामा है अभी कबाडी के यहां से एक पुराना टेबल फेन मंगवाया और छटपल लटके अच्छे खासे सेलिंग फ काया उसे चालू करने विचित्र तरीका अपनाते हैं जेब से कंगी निकालते हैं और पंखा घुमाते हैं सुबह अटैची खोलकर मंजन ब्रस्ताबुन निकालकर बातरूम की और जाते हैं मैं कहती हूं ठेरो बेटा गया है तो वहीं लाइन लगाते हैं समझाती हूं आज रोकते हैं हर दो मिनिट के बाद बातरूम का दरवाजा ठोकते हैं इन्हों ने पूरे घर को सिरपर उठा लिया है घर को वेटिंग रूम और बेड रूम को रेल्यवे कंपार्टमेंट बना दिया है इनके साथ जिंदगी कैसे कटेगी हमें सोच के डरते हैं है और ये तो हम तो एक ही जनम में पस्ताए और भगवान किसी यूति को ऐसी रेलियाप्रा करने वाले कवी कोई कवी की पत्रीना बनाए